भारत ने कुवैत को फाइनल में पेनल्टी शूटआउट में हराते हुए saff चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम कर लिया। फाइनल में जिस तरह के मैच की उम्मीद की जा रही थी, उसी तरह का मुकाबला देखने को मिला। दोनों ही टीमों के खिलाड़ियों ने गजब का प्रदर्शन किया। 90 मिनट और उसके बाद मिले एक्स्ट्रा टाइम में भी दोनों टीमों का स्कोर 1-1 रहा, तो मैच का फैसला पेनल्टी शूटआउट से हुआ। शूटआउट में gurpreet singh sandhu ने एक बार फिर से अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया। सेमीफाइनल में भी इस खिलाड़ी ने लेबनान के खिलाफ पेनल्टी शूटआउट में अपनी टीम को जीत दिलाई थी और फाइनल में एक बार फिर से वो देश के सबसे बड़े हीरो के रूप में उभरे। तो आइए इस शानदार गोलकीपर के बारे में वो बात बताते हैं जो शायद आपको नहीं पता। gurpreet singh sandhu का जन्म 3 फरवरी 1992 को चमकौर साहिब पंजाब में हुआ था। 8 साल की उम्र में ही गुरप्रीत को प्यार हो गया और उन्होंने फुटबॉल को अपना लिया। वे साल 2000 में सेंट स्टीफन्स एकेडमी में शामिल हुए। 2006 में गुरप्रीत को अंडर 16 राज्य के लिए चुना गया था। उन्होंने 2006 में हल्द्वानी में पंजाब के लिए पदार्पण किया। 15 साल की उम्र में गुरप्रीत को एहसास हुआ कि फुटबॉल खेलना उसकी किस्मत में है। गुरप्रीत ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मुझे लगता है कि 15 साल की उम्र में जब मैं भारत के लिए जूनियर नेशनल टीमों में शामिल हुआ और मुझे नेशनल लीग देखने और पेशेवर खिलाड़ियों के साथ बातचीत करने का मौका मिला, तभी मुझे पता था कि पेशेवर रूप से फुटबॉल खेल सकता हूं। उन्होंने एक बार खुलासा किया। स्टेट और नेशनल युवा टीमों के लिए खेलते हुए गुरप्रीत ने अपनी पढ़ाई पूरी करते हुए सेंट स्टीफेंस एकेडमी में भी खेलना जारी रखा। नवंबर 2009 में गुरप्रीत सिंह पूर्वी बंगाल में शामिल हुए, जो भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल टीम में से एक है। यही नहीं, gurpreet singh sandhu यूरोपीय शीर्ष डिवीजन लीग में खेलने वाले पहले भारतीय फुटबॉलर बने। 30 जून 2016 को वो यूएफा यूरोपा लीग मैच में खेलने वाले पहले भारतीय फुटबॉल बने थे। 3 फरवरी 1992 को पैदा हुए गुरप्रीत सिंह पंजाब से आते हैं। 6 फीट 6 इंच के गुरप्रीत 2015 से भारतीय फुटबॉल टीम के साथ जुड़े हैं। तो ये है उस गोलकीपर की कहानी जिसने भारतीय फुटबॉल टीम को अपने दम पर saff कप का खिताब जिताया। Team news nation.